गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome back to the channel Gyan Jyoti Ashish tutorial. तो दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं Indian Navy M R S S R double A के लिए फिजिक्स के पार्ट नंबर नाइन। और जैसे कि हमने कल के पार्ट में एट तक कंप्लीट कर चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे तो आप जाके प्लेलिस्ट के माध्यम से देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे बोलना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि Indian Navy M R S S R double A के लिए बेस्ट तरीके से बेस्ट प्रिपरेशन स्टार्ट है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए अपने क्लास को। तो दोस्तों कल मैंने 93 तक सवाल को कंप्लीट किया था, आज करेंगे 94 से, ठीक है। तो देखिए आपके स्क्रीन पे 94 नंबर सवाल है, जेट इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा 94 का ऑप्शन बी, यानी कि सर फ्रैंक वाइटल ने किया था, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं एक्सप्लेनेशन की। देखिए दोस्तों एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ये पीडीएफ आपको Telegram Group में मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं एक्सप्लेनेशन की। जेट इंजन का आविष्कार सर फ्रैंक वाइटल ने किया था। कब किया था? 1937 में। कहाँ किया था? तो ब्रिटेन में, ठीक है। नोट कर लीजिएगा तीनों सवाल। जेट इंजन का आविष्कार सर फ्रैंक वाइटल ने किया था। कब किया था? 1937 में। कहाँ किया था? तो ब्रिटेन में, ठीक है। अगला पॉइंट है, जेट इंजन रॉकेट के सिद्धांत पर कार्य करने वाला एक प्रकार का क्या है? तो इंजन है। ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है। देखिए सवाल कैसे आएंगे एग्जाम्स में। जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करने वाला एक प्रकार का इंजन है? तो आप बोलिएगा रॉकेट के सिद्धांत पर कार्य करने वाला एक प्रकार का इंजन है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए 95 नंबर सवाल आपके स्क्रीन पर है, सौर बैटरियों में प्रयुक्त पदार्थ होता है। ये भी सवाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Tin, silicon, caesium, thallium. Right answer 95 का ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा सिलिकॉन, ठीक है। नोट कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। अब हम बात कर लेते हैं एक्सप्लेनेशन की। देखिए सिलिकॉन एक रासायनिक तत्व है, यह पृथ्वी पर ऑक्सीजन के बाद सबसे अधिक पाए जाने वाला तत्व है, ठीक है। नोट कर लीजिएगा। सिलिकॉन के यौगिक इलेक्ट्रॉनिक अवयव साबुन, शीशे एवं कंप्यूटर चिप में इस्तेमाल किए जाते हैं। सिलिकॉन की सिलिकॉन की खोज 1824 में स्वीडन के रसायन शास्त्री जोन्स जैकब, ठीक है, जोन्स जैकब ब्रेजेलियस ने की थी। और देखिए आवर्त सारणी में इसे चौदहवें स्थान पर रखा गया। अब देखिए शुरू से देखिए, सिलिकॉन एक रासायनिक तत्व है। आपके एग्जाम्स में सवाल कैसे आएंगे, सिलिकॉन खाली स्थान मतलब सिलिकॉन एक खाली स्थान है, ठीक है, ऐसे आ सकता है। तो आप बोलिएगा सिलिकॉन एक रासायनिक तत्व है, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए, यह पृथ्वी पर ऑक्सीजन के बाद सबसे अधिक पाए जाने वाला क्या है, तत्व है। सिलिकॉन के यौगिक इलेक्ट्रॉनिक अवयव साबुन, शीशे एवं कंप्यूटर चिप में इस्तेमाल किए जाते हैं। सिलिकॉन की खोज कब की गई थी? 1824 में तो स्वीडन में रसायन शास्त्री जोन जोन्स जैकब ब्रेजेलियस ने की थी, ठीक है। तो आवर्त सारणी में इसे चौदहवें स्थान पर रखा गया है। चलिए उसके बाद देखिए 96 नंबर सवाल आपके स्क्रीन पर है, टीका का आविष्कार किसने किया था? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। तो टीका का आविष्कार एडवर्ड जेनर ने किया था। अब देखिए एक्सप्लेनेशन में, चेचक दुनिया की पहली बीमारी थी जिसके टीके की खोज, मतलब टीका की जो खोज हुई थी 1976 में अंग्रेज चिकित्सक एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके का आविष्कार किया था। तो देख लीजिए सबका एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं, इतना मस्त से पढ़ा रहे हैं। और आज मैंने के बच्चों का, बहुत सारे बच्चों का देखा, मतलब कुछ सारे बच्चों का, बहुत सारे नहीं, मतलब बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं कि क्या आप भी फेक वीडियो बनाते यार। देखो एक वैकेंसी के ऊपर अभी मैंने वीडियो बनाया था कि नेवी एमआर की वैकेंसी आ चुकी है। तो दोस्तों देखिए सही चीज़ बताओ उसमें भी दिक्कत, गलत चीज़ बताओ उसमें भी दिक्कत, तो मैं किस कैटेगरी का वीडियो बनाऊं? अब मान लीजिए कि गलत चीज़ तेज़ी से फैल रहा है तो उसको हम रोके नहीं, आप, आप ही लोग बताइए। तो वो मैंने वीडियो बनाया था तो बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि भाई व्यूज़ के लिए ऐसे करते हो वो करते हो। कोई बात नहीं, चलिए जिनका जो काम है वो करेंगे और हमारा जो काम है वो अपना देखेंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए 97 में, स्फटिक निम्नलिखित में से किसका क्रिस्टलीय रूप है? तो आपके सामने चार ऑप्शन हैं, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि सिलिका का, ठीक है। स्फटिक निम्नलिखित में से किसका क्रिस्टलीय रूप है? तो सिलिका का है, ठीक है। अगर आपको स्फटिक के बारे में जानना है इस पर क्लिक कीजिएगा, Telegram Group में जाके Pdf Download कीजिएगा और इस पर क्लिक कीजिएगा, इसके बारे में पूरा डिटेल्स मिल जाएगा। और देखिए सिलिका के बारे में पूरा डिटेल्स जानना चाहें तो इस पर क्लिक कीजिएगा, ठीक है। चलिए टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार किया था। अब देखिए यहाँ पे एक्सप्लेनेशन में, टेलीफोन का आविष्कार स्कॉटलैंड के वैज्ञानिक अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने 2 जून 1875 में किया था और इसका पहला प्रदर्शन 10 मई 1876 को बोस्टन में अमेरिका एकेडमी ऑफ साइंस के विद्वान जनों के आगे किया, ठीक है। तो नोट कर लीजिएगा। देखिए टेलीफोन का आविष्कार स्कॉटलैंड के वैज्ञानिक अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने किया था। कब किया था? 2 जून 1875 में किया था। इसका पहला प्रदर्शन जो हुआ था 10 मई 1876 को बोस्टन में अमेरिकन एकेडमी ऑफ साइंस के विद्वान जनों के आगे किया गया था, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, भारत और रूस ने बहु अरबों डॉलरों वाले किस प्रौद्योगिकी स्थानांतरण सौदे पर हस्ताक्षर किए थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, आपको मैं बता देता हूँ, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। भारत में 150 एस यू थर्टी के आई बहु उपयोगी जेटों का निर्माण, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, इसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है। चलिए अगला सवाल देखिए, सौ नंबर है, पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया था? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। तो देखिए पेनिसिलिन का आविष्कार अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था, ठीक है। अब देखिए एक्सप्लेनेशन देखिए, इसकी खोज 1928 में स्कॉट स्कॉटिश, ठीक है, स्कॉटिश चिकित्सक और माइक्रो बायोलॉजिस्ट अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था। देखिए फिर से पढ़िए इसको, इसकी खोज 1928 में की थी, सिंपल सी बात है, ठीक है। स्कॉटिश स्कॉटिश चिकित्सक और माइक्रो बायोलॉजिस्ट अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था। पेनिसिलिन के आविष्कार के लिए उन्हें सन 1945 में संयुक्त रूप से चिकित्सा का नोबेल सम्मान दिया गया है, ठीक है। तो नोट कर लीजिएगा इनको। देखिए जब इन्होंने क्या चीज़ का आविष्कार किया था, खोज किया था पेनिसिलिन का, तो इनको मिला था सन 1945 में नोबेल सम्मान, ठीक है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं 101 नंबर सवाल आपके स्क्रीन पर है, नासा किससे संबंधित मिशन का नाम जूनो है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका दोस्तों Jupiter, correct answer option C. अब हम बात कर लेते हैं एक्सप्लेनेशन की। देखिए ध्यान से देखिएगा, National Aeronautics and Space Administration जिसका इंग्लिश में नाम होता है, ठीक है, नासा का होता है ना, हिंदी में हो जाएगा अनुवाद राष्ट्रीय वैमानिकी और अंतरिक्ष प्रबंधन, ठीक है। इंग्लिश में यहाँ पे देख लीजिए National Aeronautics and Space Administration, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे या संक्षेप में आप मतलब शॉर्ट में कह सकते हैं एन ए एस ए कहा जाता है। नासा की स्थापना 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन को मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। नोट कर लीजिए कि इतना ज़्यादा बहुत है एक्सप्लेनेशन और एक्स्ट्रा फैक्ट, जो लोग इतना पढ़ के जाएगा एग्जाम्स तो क्लियर करेगा मेरे दम पे, ठीक है। चलिए अगला देखिए सवाल है, अंतरिक्ष एवं संबंधित अंतरिक्ष एवं संबंधित विज्ञानों में अनुसंधान के अनुसंधान के लिए प्रमुख राष्ट्रीय केंद्र जिसे भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला कहते हैं कहाँ स्थित है? तो दोस्तों Ahmedabad, Dehradun, Pune, Bengaluru, correct answer option A हो जाएगा, यानी कि अहमदाबाद में स्थित है। देखिए यहाँ पे नीचे एक्सप्लेनेशन में अहमदाबाद में स्थित भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला जिसको शॉर्टकट में बोलते हैं पी आर एल, मुख्य रूप से अंतरिक्ष विभाग द्वारा सहयोग प्राप्त एक क्या है, स्वायत्त संस्था है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं पी आर एल की फुल फॉर्म। तो देखिए इसका जो होता है फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी होता है, इसकी स्थापना पी आर एल की स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस में विक्रम साराभाई ने की थी, ठीक है। देखिए फिजिक्स पढ़ो तो ऐसे, नहीं तो मत पढ़ो, इतना एक्सप्लेनेशन आपको मैं दे रहा हूँ और आप लोग का सपोर्ट कम मिल रहा है, लाइक भी कम जाता है, पता नहीं क्यों। लाइक करने में आपको क्या प्रॉब्लम होता है, आप लोग लाइक कर दीजिएगा यार, एक सभी लोग एक एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आगे देखिए वन एक सौ तीन नंबर सवाल में आलेख पाठ ध्वनि वीडियो तथा संजीवन के संयोजन में सूचना को कहा जाता है, ठीक है। तो कहा जाता है, क्या कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बहुमीडिया यानी कि मल्टीमीडिया कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी, ठीक है। तो देखिए ये सब जो सवाल है आप आराम से पढ़िएगा ये Pdf Download करके टेलीग्राम से, ठीक है। तो जाइए Telegram Group ज्वाइन कीजिए, Pdf Download कीजिए, आराम से पढ़ते रहिए और पढ़ाई का मज़े लेते रहे, ठीक है। इतना कोई पढ़ाएगा नहीं, एक्सप्लेनेशन देके बस ठीक हो गया, अहमदाबाद आगे बढ़ गया। अब आपको मैंने बता दिया कि इसके बारे में, फिर पीआरएल क्या होता है, पीआरएल के फुल फॉर्म, इसकी स्थापना किसने की, कब किया गया था, तो सारा डिटेल्स में पढ़ो। ऐसे पढ़ोगे तो मज़ा आएगा और आपको भी लगेगा कि हाँ यार मज़ा आ रहा है अब, ठीक है। तो जाओ सभी लोग हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। एक होगा Learning with Mahesh के नाम से और एक होगा Ashish Tutorial 2.0। तो जाओ और ज़बरदस्त वाला आप लोग फॉलो करो वहाँ पे भी, ठीक है। जैसे आप लोग Gyan Jyoti Ashish Tutorial को सपोर्ट करते हैं, वैसे ही जाके आप लोग उसे भी एक बार सपोर्ट कर लीजिए, देखते हैं कितना आप में दम है, ठीक है। दम क्या है, आप लोग सपोर्ट कीजिएगा, मुझे पता है, ठीक है। टेलीग्राम इंस्टाग्राम में फॉलो कर लीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।